Hello everyone and a very warm welcome to SEEKHSHA। तो गाइज industrial relations के अंदर एक बहुत छोटा सा टॉपिक आज हमने करना है, वेज डिफरेंशियल्स। दो इस टॉपिक को आप बहुत ज़्यादा वाइड वे में भी कर सकते हो, बहुत कुछ है इसमें करने को, बट हमने बहुत लिमिटेड वे में इसको देखना है, ठीक है, और उतना अपने एग्जाम के लिए सफिशिएंट रहेगा। सो वेज डिफरेंशियल्स का टॉपिक समझेंगे एंड पीडीएफ फाइल्स आप जानते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, but I would recommend you to go for the MCQ combo course. UPSC EPFO code use करके 50% ऑफ भी इसके अंदर आपको मिलता है। Okay, so go for it guys. चलिए, वेज डिफरेंशियल, वेज डिफरेंशियल आप टर्म तो समझ ही गए हो, जो डिफरेंस होता है वेजेस के अंदर, ओके, वो बेसिकली वेज डिफरेंशियल्स के टॉपिक के अंदर हम स्टडी करते हैं। और वेज डिफरेंशियल्स होते क्यों हैं? क्योंकि मार्केट के अंदर इम्परफेक्शंस होती हैं और ये इम्परफेक्शंस आपको डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर ज़्यादा देखने को मिलती हैं as compare to developed countries. तो वेज डिफरेंशियल जैसे आप देख लो कि सेम जॉब के लिए अलग-अलग स्टेट के अंदर अलग-अलग पैसा मिल रहा है, ठीक है, या, अ, सेम स्टेट के अंदर भी आपको डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं सैलरीज के अंदर सेम जॉब में, तो वो बेसिकली वेज डिफरेंशियल्स आ जाते हैं। अब एक थ्योरी होती है जिसको हम बोलते हैं marginal productivity theory of wages. ये थ्योरी क्या बोलती है कि जो लोकल करेक्टरिस्टिक्स होते हैं ना लेबर मार्केट के, कि क्या वो लेबर मार्केट, अ, परफेक्ट है या इम्परफेक्ट है, ठीक है, और साथ ही साथ जो प्रोडक्टिविटी होती है, प्रोडक्टिविटी की वैल्यू के अंदर जो वेरिएशंस होते हैं, एक इंडिविजुअल की प्रोडक्टिविटी के अंदर जो डिफरेंस होते हैं, वो रीजंस होते हैं वेज डिफरेंशियल्स के। अब जोग्राफिकल और रीजनल डिफरेंसेस तो आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे और ये बेसिकली एक लोकल करेक्टरिस्टिक होता है जिसमें आपको डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं। अब वेजेस का डिफरेंस आपको, अब आप देखो एक कोई नॉर्थ ईस्ट की स्टेट है, वहाँ पर एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ जॉब की जा रही है, सेम तरीके से सब कुछ हो रहा है, सेम काम हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, सेम टाइम के लिए हो रहा है, और वहीं दूसरी स्टेट महाराष्ट्र है, ठीक है, जो एक इंडस्ट्रियल स्टेट है। अब अल्टीमेटली सेम काम के लिए महाराष्ट्र में डेफिनेटली वेज डिफरेंस देखने को मिलेगा एज कंपेयर टू मेघालय जो नॉर्थ ईस्ट में है। तो जोग्राफिकल और रीजनल, अ, डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, बट ओवर द टाइम ये जो जोग्राफिकल या रीजनल डिफरेंसेस होते हैं ना, ये ओवर द टाइम इक्वलाइज हो जाते हैं या ख़त्म हो जाते हैं। उसका रीज़न होता है कि ये क्यों ओवर द टाइम इक्वलाइज हो जाते हैं या ख़त्म हो जाते हैं। उसका रीज़न ये होता है कि अब जैसे जैसे इंफॉर्मेशन स्प्रेड आउट होगा, कम्युनिकेशन अगर इम्प्रूव होगा, तो उससे क्या होगा, अल्टीमेटली जो लेबर है वो मोबाइल होती है, वो मूव करेंगे, ठीक है, वो ऐसी जगह पे मूव करेंगे जहां पर आपका, अ, जो मैक्सिमम पे लेवल्स हो, मैक्सिमम कैपिटल हो, सब कुछ हो, ठीक है जी। अब देखो दूसरी चीज़ वेजेस के अंदर जो आ जाती है वो आ जाती है जैसे, अ, there is a expert called Watinsky जिन्होंने, अ, ये ओपिनियन दिया कि ट्रेड यूनियनिज्म और एज भी एक, अ, एरिया ऑफ कंसर्न होता है जो वेजेस को, वेज डिफरेंशियल्स को इन्फ्लुएंस करता है। ओके, एक्सपीरियंस आ जाता है, या अगर कोई फिजिकल जॉब है जहाँ पर यंग लोगों की जरूरत है तो डेफिनेटली वहाँ पर एक आता है। एक और थ्योरी आती है, अ, वेज डिफरेंशियल्स के अंदर जिसको हम बोलते हैं नियो क्लासिकल थ्योरी। ये क्या बोलती है, ये वुमेन के एस्पेक्ट में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात बोलती है ये थ्योरी। ये कहती है वुमेन को कंपैरेटिवली मेन से कम सैलरी मिलती है, ठीक है। उसका रीजन होता है क्योंकि बिकॉज ऑफ द सिचुएशन जो वुमेन है they have low human capital, education में, ट्रेनिंग में, जॉब एक्सपीरियंस में, और इसके बड़े सारे रीजन है। अब इंडिया जैसी एक पेट्रियार्कल सोसाइटी देख लो, वहाँ पर जो लेवल ऑफ एजुकेशन घर के बेटे को मिलती है वो घर की लड़की को हर जगह पे नहीं मिलती, ठीक है। अब ये मत कहना कि नहीं सर मेरे घर पे तो ऐसा नहीं है, मेरी बहन को तो सब कुछ मिलता है, नहीं, आप ओवरऑल पूरे देश की बात कर रहा हूँ मैं। तो एजुकेशन के अंदर लेवल लो है, ट्रेनिंग के अंदर जॉब एक्सपीरियंस भी कम हो जाता है, maternity benefit and all and ये एंड वो, ठीक है, वो सारी चीज़ें आ जाती है, family responsibilities, so ultimately productivity lower हो जाती है। और यही एक रीज़न है नियो क्लासिकल थ्योरीज क्या बोलते हैं कि जिसकी वजह से women are paid less as compare to men. अब वेज डिफरेंशियल्स बात करते हैं, दो काइंड के होते हैं वेज डिफरेंशियल्स, एक कंपेंसेटिंग और इक्वलाइजिंग, दूसरा नॉन कंपेंसेटिंग और डिफरेंशियल। कंपेंसेटिंग और इक्वलाइजिंग का क्या मतलब हो गया कि देखो वेज में डिफरेंस तो है, सेम जॉब के लिए वेज में डिफरेंस तो है, लेकिन जिस जहां वेज कम है ना वहां पर उस कम वेज को कंपनसेट किया जा रहा है विद सम अदर बेनिफिट्स, ठीक है, वहां पर कंपनसेट किया जा रहा है। दूसरा आ गया ऐसे डिफरेंस वेज में जो कंपनसेट भी नहीं हो पा रहे, ठीक है, तो कंपनसेटिंग या इक्वलाइजिंग या non compensating differentials. Compensating differentials में क्या आ गया, सबसे पहले आवर्स ऑफ लीजर, आपको ल-, लंबे लीजर्स आवर मिल रहे हैं, जो वेज में डिफरेंस है उसकी जगह जो आपको छुट्टी का समय दिया जा रहा है वो ज़्यादा दिया जा रहा है। Cost of living, cost of living अलग अलग है। अब देखो मैंने आपको एग्जांपल दिया था अभी मेघालय और बॉम्बे का मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, महाराष्ट्र का, महाराष्ट्र में बॉम्बे का ले लो। अब बॉम्बे के अंदर कॉस्ट ऑफ लिविंग ही बहुत हाई है, वहाँ पर घर लेने चले जाओ एक कमरे का घर पचास हज़ार किराए पे मिलता है, वहीं आप मेघालय में चले जाओ क्या पता दो हज़ार रुपये में आपको कमरा मिल जाए। तो पचास हज़ार रुपये में कमरा मिलना और दो हज़ार रुपये में कमरा मिलना डिफरेंस है ना, कॉस्ट ऑफ लिविंग बहुत हाई हो गई। तो जाहिर सी बात है जो, अ, जहाँ पर कॉस्ट ऑफ लिविंग हाई है वहाँ पर जो इंडस्ट्री है उनको वेज ज़्यादा देनी पड़ेगी, नहीं तो लोग कैसे काम करेंगे, है ना। तो वो भी एक, अ, फैक्टर हो जाता है। डिग्री ऑफ रिस्क, अब कुछ जॉब्स के अंदर डिग्री ऑफ रिस्क ज़्यादा होता है, तो जहाँ पर रिस्क ज़्यादा है वहाँ पर हायर पेमेंट होगा। अब आपको वेज कम मिल रही है लेकिन उसका कंपनसेशन भी तो आपको मिल रहा है, आपसे रिस्की काम नहीं कराए जा रहे। कॉस्ट ऑफ ट्रेनिंग, अब ऐसी जॉब्स भी होती हैं जहाँ पर मेडिकल और जैसे इंजीनियरिंग जॉब्स हैं, हैवी फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट होती है, ठीक है, और कई जॉब्स हैं जहाँ पर लेस इन्वेस्टमेंट होती है। तो अभी आप कहोगे इसका क्या इफेक्ट है, जहाँ पर आप ज़्यादा खर्चा कर रहे हो आप उन लोगों को सैलरी भी ज़्यादा देते हो, ठीक है, जिन लोगों के ऊपर आप खर्चा ज़्यादा कर रहे हो उन लोगों को आप सैलरी भी ज़्यादा देते हो, आप ये नहीं चाहते कि आपका कल का खर-, आज का करा हुआ खर्चा सब खराब हो जाए, समझ रहे हो। तो ये भी एक इफेक्ट होता है। दूसरा, जॉब सिक्योरिटी, कई ज-, जगहों पर आपको हैवी सैलरी मिल रही है, बहुत हाई सैलरी मिल रही है, और कई ऐसी, अ, चीज़ें हैं जहाँ पर आपको सैलरी तो कंपैरेटिवली कम मिल रही है लेकिन आपको जॉब सिक्योर है, आपको पता है, ठीक है। ड्यूरेशन ऑफ सर्विस हो गया, वर्किंग कंडीशंस कैसी हैं, एम्प्लॉयमेंट नेचर कैसा है, ठीक है, फॉर्मल है, इनफॉर्मल है, स्किल बेस कैसा है, वो सारे फैक्टर्स आ जाते हैं। दूसरी तरफ आ जाते हैं नॉन कंपनसेटिंग। नॉन कंपनसेटिंग यानी कि इसमें किसी भी तरह का कम, जो लो वेज है उसका कोई कंपनसेशन नहीं है। सबसे पहले तो मार्केट इम्परफेक्ट है, वर्कर्स के पास इंफॉर्मेशन नहीं है कि कहाँ पर बेटर एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ उनके पास अवेलेबल हैं। अभी ना कुछ दिन पहले लिंक्डइन के ऊपर एक पोस्ट बड़ी वायरल हुई थी। उस पोस्ट में क्या हुआ था, एक लेडी ने ना स्विगी से कुछ डिलीवरी मंगाई थी, कुछ आइसक्रीम टाइप मंगाई थी, शायद आप लोगों ने सुना हो, न्यूज़ में भी आया था। तो स्विगी से उन्होंने आइसक्रीम मंगाई, आइसक्रीम आई नहीं, बड़ी देर तक नहीं आई, और वो वेट करते रहे करते रहे करते रहे, तो एक सडनली स्विगी वाला आया और स्विगी वाले से वो कि भाई मैं तो कब से आइसक्रीम ऑर्डर की हुई है, why are you so late. वो स्विगी वाला आकर के सीढ़ियों पे बैठ गया, थका हाला हारा। तो लेडी ने पूछा क्या हुआ, कहती मैम, अ, कहता मैम ऐसा है कि, अ, मैं पढ़ा लिखा हूँ but I have no job, और मैं ना मेरे पास कोई व्हीकल है, मैं सिर्फ और सिर्फ अभी चल करके 3 किलोमीटर से चल करके आपके लिए आइसक्रीम लेकर के आया हूँ, एंड, uh, 2 हफ्तों से आई हैवंट ईटन एनीथिंग, ये सब चीज़ें उन्होंने बोली। तो ultimately that lady took her all the degrees and जो भी था उनका, उन्होंने उसको लिंक्डइन पे डाला and she helped him find out a better job. फिर उन्होंने बाद में पोस्ट शेयर भी किया कि the person has got the job, a better job. So ये किस वजह से, क्योंकि मार्केट इम्परफेक्ट है ना, बेटर जॉब अपॉर्चुनिटीज के बारे में पता नहीं है कहाँ पर है, ठीक है। Difference in prices of products, अब जो लेबर आपके प्राइस प्रोड्यूस कर रही है, अलग-अलग कमोडिटीज के अलग-अलग प्राइसेस हैं, वो भी एक फैक्टर हो जाता है वेज डिफरेंशियल में। अब जो factories low price goods produce करती हैं वहाँ पर लोअर वेजेस देखने को मिलती हैं, और जहाँ पर हाई प्राइस गुड्स होते हैं वहाँ पर हायर वेजेस देखने को मिलती हैं। ये भी एक ऑब्जर्वेशन है। Individual difference, physical abilities, mental abilities में डिफरेंस है, ठीक है, कोई फिजिकली मेंटली ज़्यादा अच्छा है तो उसकी डेफिनेटली ज़्यादा वेज होगी। Then there is a traditionalist approach on wage differentials. अब इसके अंदर स्मिथ, रिकार्डो, मार्क्स जैसे आ जाते हैं लोग, और ये इन्होंने एक थ्योरी में बिलीव करते थे जिसको बोला जाता है आयरन लॉ ऑफ वेजेस। तो ये जो आयरन लॉ ऑफ वेजेस थी, ये क्या बोलता था? ये बोलता था कि लॉन्ग रन में वेजेस सिर्फ सबसिस्टेंस लेवल के लिए होंगी, कि जो पैसा मिल रहा है, जो सैलरी मिल रही है, उससे सिर्फ खर्चा निकलेगा घर का, एक आदमी जी पाएगा, subsistence level. Iron law of wages क्या बोलता है कि सबसिस्टेंस लेवल ऑफ वेजेस को एनकरेज करती है इंडस्ट्री। फिर आता है मार्क्स की एक्सप्लॉइटेशन थ्योरी ऑफ वेजेस। ये क्या बोलता है कि जो वेजेस हैं वो वैल्यू ऑफ द प्रोडक्ट से रिलेटेड है जो लेबर प्रोड्यूस करती है, ठीक है। अगर वैल्यू ज़्यादा है तो वेज ज़्यादा है, अगर वैल्यू कम है तो वेज कम है। Wage fund theory of Mill, इसमें मिल साहब क्या बोलते हैं कि वेज फंड कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है, एक इंडस्ट्री वेज फंड कॉन्स्टिट्यूट करती है और जो वेजेस हैं वो इस वेज फंड के थ्रू ही होती हैं। अगर वेज फंड में ज़्यादा वैल्यू है तो वेजेस भी हाई होंगी। और फिर आ जाती है आपकी वॉकर की रेजिडुअल क्लेमेंट थ्योरी। इसके अंदर क्या बोलते हैं कि वर्कर को बचा कुचा पैसा मिलता है, ठीक है। पहले जो बाकी के फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है जैसे रेंट, इंटरेस्ट, प्रॉफिट, वो सब निकाल लिया जाएगा इनकम में से, और ये सब निकालने के बाद इनकम में से जो पैसा बचेगा वो एज अ सैलरी या एज अ वेज वर्कर को पे किया जाएगा। फिर कुछ मॉडर्न इकोनॉमिस्ट व्यूज भी हैं, जैसे यूनियन मॉडल ऑफ वेजेस, ये बोलता है कि वेजेस का शेयर इंक्रीज करता है कलेक्टिव बार्गेनिंग की वजह से। दूसरा बार्गेनिंग थ्योरी ऑफ वेजेस आ जाता है जिसमें थॉर्नटन, डेविडसन जैसे लोग थे, केन्स भी इनको, इसको सपोर्ट करते थे। और ये थ्योरी क्या बोलती है कि बार्गेनिंग जितनी ज़्यादा बेटर होगी एम्प्लॉयर्स और वर्किंग के वर्कर्स के बीच में, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करेंगी वेजेस। फिर आ जाती है आपकी turnover model and wage differentials. ये बेसिकली क्या बोलती है, cost of training and hiring के बारे में बात करती है। ये मैंने आपको पहले भी समझाया कि जो कंपनियां हायर करने में और फिर पर्सनल को ट्रेन करने में बहुत ज़्यादा खर्चा कर रही हैं, वो वेजेस को भी बहुत हाई रखेंगी। वो वेजेस को इसीलिए हाई रखेंगी ताकि वो लोग फिर नौकरी छोड़ करके ना जाएं, क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी उनके ऊपर बहुत ज़्यादा खर्चा कर दिया है। वो चाहते हैं कि जो ट्रेनिंग हमने इनको दी है या जो थोड़ा बहुत टाइम रह के इन्होंने हमारे यहाँ पर सीखा है, हम उस एक्सपीरियंस को यूज़ करें ज़्यादा से ज़्यादा। इसीलिए वो वेजेस उनकी हाई रखेंगे ताकि वो सेटिस्फाइड रहें। So this was all about the wage differential. इसमें इतना कर लोगे सफिशिएंट है, ठीक है। कोई डाउट हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं एंड चैनल को ज़रूर शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। Take care and bye.